हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सभी। आप सबके लिए लेकर आ चुके हैं योगा फिलोसफी एंड प्रैक्टिस का सेमेस्टर वन उन्नीस मार्च 2023 के morning shift का question paper. कितने पार्ट में क्वेश्चन पूछे गए हैं, कितने मार्क्स के क्वेश्चन आए हैं और कितना समय दिया गया है, आपको वीडियो में सब कुछ समझाया जाएगा। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करते और वीडियो को लाइक करते हुए जरूर जाएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाए या फिर SOL DEFENCE करके सर्च कीजिएगा, वहाँ जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए फिर वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। Yoga philosophy and practice semester one, आगे वही लिखा है, मैं आपको मेन मेन चीज़ बता दूंगा। इसमें ये लिखा है कि हर क्वेश्चन दस मार्क्स का होगा। आपको चार क्वेश्चन दिए गए हैं, उसमें से आपको कोई से भी तीन क्वेश्चन करने हैं। पहला क्वेश्चन कंपलसरी है, बाकी के तीन क्वेश्चन से आज से कोई से भी दो क्वेश्चन कर सकते हो। Write a short note on any two of the following. Hindi English दोनों मीडियम में दिए गए। सिग्निफिकेंस ऑफ योगा, योगा का महत्व, प्राणायाम, प्राणायाम पर short note, effect of meditation, इनमें से कोई भी शॉर्ट नोट करना है। ये आपका कंपलसरी क्वेश्चन है, आपको अटैम्प्ट करना ही करना है। अब आते बाकी के तीन में, इनमें से आप कोई से भी दो कर सकते हो। बात समझ में आ गई। और दोनों क्वेश्चन दस दस मार्क्स, मतलब तीस मार्क्स का आपका पार्ट ए होने वाला है। सेकंड क्वेश्चन क्या है, explain Patanjali first sutra of yoga sutra. Patanjali Yoga Sutra के प्रथम सूत्र की व्याख्या कीजिए। How many psychic centres are there in spinal cord, discuss कीजिए। What is the effect of breathing on mind, discuss कीजिए। श्वसन, श्वसन क्रिया का मस्तिष्क पर क्या प्रभाव पड़ता है, वर्णन कीजिए। ये आपका पार्ट है जिसमें चार क्वेश्चन दिए थे, तीन क्वेश्चन करने थे, दस मार्क्स के थे सारे, और पहला क्वेश्चन आपका कंपलसरी था। अब आते हैं सेकंड पार्ट के ऊपर। ये देखिए सेकंड पार्ट में आपको छः क्वेश्चन दिए हुए होंगे, उनमें से आपको कोई से भी चार अटेम्प्ट करने हैं और चार ही क्वेश्चन दस मार्क्स के हैं, तो ये आपको चालीस मार्क्स का पार्ट बी होने वाला है और पार्ट ए आपका तीस मार्क्स का होने वाला है। इसमें से आप कोई से भी चार कर सकते हो, कोई कंपलसरी वाला नहीं है। पहला question, give your views on the connection between yoga and its practice, can they be separate from each other, discuss कीजिए। योग और उनके अभ्यास के बीच अंतर संबंध पर अपने विचार प्रकट करें। Trace the history of yoga in evaluating its present relevance. देखिए जो स्टूडेंट ने भेजा है पेपर, उसने कौन कौन से टिक किए थे आप देख सकते हैं, उसको इस टाइप के इजी लगे। योग के इतिहास की पृष्ठभूमि में इसकी प्रासंगिकता का वर्णन करें। Third question, what is the effect of concentrating around the psychic centres, discuss, दस मार्क्स। चक्रों पर एकाग्रता के प्रभावों का विश्लेषण करें। How are the two sutras of Patanjali Yoga Sutra significant in understanding yoga and consciousness, दस मार्क्स। योग और चेतना को जानने में पतंजल योग सूत्र के प्रथम को दो सूत्रों का क्या महत्व है, वर्णन करें। Discuss the steps in simple dhyana, how would you evaluate its practice, सहन ध्यान के विभिन्न चरणों का वर्णन करें। Last question, give a brief outline of the relaxation exercise related to neck, दस मार्क्स। गर्दन को आराम पहुंचाने वाले अभ्यासों की रूपरेखा प्रस्तुत कीजिए। देखिए ये दोनों ही पार्ट आपके एक ही question paper में आएंगे आगे पीछे, तो अच्छे से question paper घुमा के देख लीजिएगा और सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आइएगा। आपकी गलती होगी अगर आप अटेम्प्ट नहीं करके आते हैं। चलिए फिर वीडियो को ही ख़त्म करते हैं।